हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं Rakesh Yadav Class Notes की और उसमें हम देख रहे हैं चैप्टर Compound Interest चक्रवृध्दि ब्याज और हम देख रहे हैं उसका पार्ट नंबर 12। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है 41। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 41 देखिएगा। प्रिंसिपल आपको पूछा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको 5% गिवन है और सीआई भी आपको दे रखा है 302.5 रुपए का, जो कि एक साल और 73 दिन का है। तो जिन लोगों ने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं वो इसी चैप्टर के पिछले वीडियोस देखेंगे तो उनको ये एक साल और 73 दिन का कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो करते हैं हम सीधा, ये मानते हुए कि सबने पिछले वीडियोस देखे हैं। तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है कितनी, 5%, क्योंकि अब तो हम इस चैप्टर को खत्म करने वाले हैं। 45 टोटल क्वेश्चंस हैं, 41 में तो हम आ चुके हैं। चलिए 5% को मैं क्या लिख सकता हूं, अगर फ्रैक्शन में लिखूं तो 1/20। ठीक है, अब देखिएगा एक साल और 73 दिन की बात कर रहा है और चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है, तो एक साल तो पूरा है ही है, तो एक साल पूरा है तो 20 पर कितना, एक मतलब 21, कोई दिक्कत नहीं। चलिए 73 दिन है, 73 डेज है, तो आपको पता है ये जो 73 डेज है, इन 73 डेज को अगर मैं चेंज करूं किसमें, नंबर ऑफ ईयर्स में, तो साल में चेंज करने के लिए 365 से भाग देना पड़ेगा, क्योंकि एक साल में दिन कितने होते हैं 365, तो कितने ईयर्स हो गए, कितने वर्ष हो गए, 73 दिन का मतलब 1/5 वर्ष। ठीक है, अब जरा इधर देखूं, ये 1/20 जो है ये फ्रैक्शन वैल्यू है किसकी, रेट ऑफ इंटरेस्ट की, कितने समय के लिए, एक साल के लिए। तो एक साल के लिए तो हमने काम कर लिया, अब अगला एक साल पूरा नहीं है, 1/5 साल है, तो जब एक साल के लिए 1/20 है तो 1/5 साल के लिए कितनी होगी, 1/5 से गुणा करके देख लो, ये हो जाएगी कितनी, 1/100। तो अब 100 पर 1 तो कितना हो गया, 101। बस अब हमारा काम हो चुका है। आपको पता है ये मल्टीप्लीकेशन करते हैं, ये कितना आया 2000, जो कि हमारा क्या होता है प्रिंसिपल। ये सारी बेसिक चीजें पहले कई क्वेश्चंस हमने 40 तक क्वेश्चन किए हैं, उनमें समझ चुके हैं। तो अब सीधा ही देख रहे हैं हम, इनका गुणा करना है तो कर लेते हैं। तो 101 का 21 से गुणा करना है, उसे छोड़िए, 100 का 21 से कीजिए कितना होता है 2100। फिर 21 का 1 से कीजिए तो कितना होता है 21। अब इसे ले लीजिए तो ये हो गया 2121। ठीक है, चलिए अब आपको सीआई दे रखा है 302.5 रुपए, 5 जीरो बोले या 5 बोले एक ही बात है। तो सीआई क्या होता है, ये तो हो गया अमाउंट आपका मिश्र धन।
तो सीआई जो होता है चक्रवृद्धि ब्याज, वो इनका अंतर होता है। तो अंतर तो मैं साफ देख पा रहा हूं, ये 2000 है और ये कितना है 2121 है, तो अंतर कितने का, 121 का। तो इसका मतलब जो सीआई है Compound Interest है उसकी इकाई कितनी है 121 और रुपए में कितना है वो 302.5 रुपए। तो मैं कह सकता हूं 121 इकाई 302.5 रुपए के बराबर है, तो एक इकाई किसके बराबर होगी, तो अब ये हटा लेते हैं क्योंकि ये जो लॉजिक था ये यहाँ पर काम में ले लिया, तो अब इसको रफ कर लेते हैं हम। और ये जो था कंसेप्ट वो भी आपने देख लिया। चलिए तो अब हम देखें यहाँ पर, तो 121 इकाई रुपए में 302.5 रुपए के बराबर है, तो एक इकाई किसके बराबर होगी, 302.5 बटा 121। क्या हमें एक इकाई का मान निकालना है? नहीं, प्रिंसिपल का मान निकालना है जो कि इकाई कितनी है 2000, तो मल्टीप्लीकेशन में 2000। ये हटेगा तो ये कटेगा डेफिनेटली। 121 से इसको हम कैंसिल करें, कटेगा ही कटेगा। कितनी बार कट रहा है 121 से, तो 121 से ये जाएगा आपके सबसे पहले दो बार, दो बार में कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 242, ठीक है। फिर 242 होगा, वो कितना है 302 है, तो अब ये चला जाएगा कितनी बार, पांच बार, 25 बार कैंसिल हो जाएगा। 25 का 2 से गुणा कितना 50, और 0 कितने हैं दो और हैं, तो आंसर आ गया 5000। मूलधन पूछा था तो प्रिंसिपल मूलधन निकल कर आया 5000 रुपीज, ठीक है। चलिए 41 हुआ, देखते हैं नेक्स्ट 42 क्या कह रहा है 42 देखिए, प्रिंसिपल कितना है 8000, समय कितना है 3 साल, पूछा क्या है सीआई और एसआई का डिफरेंस, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो हर एक वर्ष के लिए अलग अलग है, बस यही नई चीज है, तो कोई दिक्कत नहीं, हम कर सकते हैं। पहले निकाल लेते हैं सीआई की इकाई कितनी है, वो सीआई की यूनिट निकाल रहे हैं, ध्यान रखना। 1% का मतलब एक बटा सौ, दो प्रतिशत का मतलब एक बटा पचास, तीन प्रतिशत का मतलब तीन बटा सौ। चीजें पता है आपको, लिखने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। वर्बली भी देख सकते हैं, ये आने वाला है, लेकिन लिखकर बता देते हैं ताकि समझ में आ जाए। तो अब हम देखें 100 पर एक तो कितना 101, 50 पर एक तो कितना 51, 100 पर 3 तो कितना 103। सारे कंसेप्ट आपको पता है, ठीक है। इनका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या मिलेगा प्रिंसिपल, और इनका मल्टीप्लीकेशन मिल करेंगे तो क्या मिलेगा अमाउंट, मतलब मिश्रधन। चलिए कर लेते हैं मल्टीप्लीकेशन। 5 है, 0 1 2 3 4 और 5।
तो कितना हो गया ये पांच लाख। इधर इनका भी गुणा करना है तो कर लेते हैं इनका भी गुणा। तो 101 और इक्यावन का गुणा करें पहले, ठीक है। तो 101 और इक्यावन का गुणा करना है तो 100 और इक्यावन का कर लेते हैं, तो ये तो इक्यावन सौ हो गया, इन दो की बात कर रहे हो, ठीक है। 100 और इक्यावन का किया तो इक्यावन सौ हो गया। फिर एक और इक्यावन लेना है तो 51 ले लो, तो ये कितना हो गया 5151। फिर 5151 का 103 से आप मल्टीप्लीकेशन करेंगे, थोड़ा सा लंबा है मल्टीप्लीकेशन लेकिन करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो 51 51 मतलब 5151 का 103 से आप गुणा करेंगे तो फाइनली ये कितना देगा आपको, ये देगा आपको, इसका गुणा करेंगे तो ये आएगा, आप गुणा करके देखिएगा यही चीज आने वाली है। अब हम देख सकते हैं इन दोनों का जो डिफरेंस होता है वही हमारा क्या होता है, सीआई। तो इन दोनों का डिफरेंस Compound Interest की इकाई आएगा, कितना आएगा, ये पांच लाख है और ये कितना है पांच लाख तीस हजार पांच सौ तिरपन, तो कितना ज्यादा है तीस हजार पांच सौ तिरपन, ठीक है। ये सीआई की इकाई आई है, लेकिन हमें सीआई और एसआई का डिफरेंस पूछा है, ठीक है। तो सीआई और एसआई का डिफरेंस अगर आपको पूछा है तो फिर आपको सीआई और एसआई की इकाइयों का अंतर आपको निकालना है। तो सीआई की इकाई तो आ गई है, एसआई की इकाई निकाल लो, फिर सीआई और एसआई की इकाई का अंतर भी आ जाएगा। अब एसआई की इकाई निकालना आसान है, आठ हज़ार पर मत निकालिएगा क्योंकि आठ हज़ार हमारा प्रिंसिपल नहीं है, हमारा प्रिंसिपल कितना है इकाई के तौर पर पाँच लाख। तो अगर अंतर देखना है सीआई और एसआई के लिए तो मूलधन भी प्रिंसिपल भी पाँच लाख इकाई ही लेकर चलिएगा। तो अब देखते हैं, वैसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, आगे वाला जो काम है बिना लिखे भी हम देख सकते हैं क्योंकि एक प्रतिशत है। तो अगर पीटीआर बटा सौ वाला फॉर्मूला लगाते हैं आप एसआई के लिए, Simple Interest के लिए, तो एक ही बात है, या फिर आप यूं बोल सकते हैं प्रिंसिपल पाँच लाख है, ठीक है, तो पाँच लाख प्रिंसिपल, दो तरीके देखिए, एक तो अगर आप यहीं से निकालना चाहें सीआई तो रुपए में निकाल सकते हैं, और फिर आठ हजार मूलधन लेकर आप क्या करेंगे, इन प्रतिशत की दर से क्या निकालेंगे एसआई। फिर जो यहाँ सीआई निकाला रुपए में, कैसे निकलेगा, यहाँ पाँच लाख आपका मूलधन है इकाई के तौर पर और आठ हजार रुपए के तौर पर है, तो पाँच लाख का मान आठ हजार के बराबर है, तो एक इकाई का मान कितना होगा आठ हजार बटा पाँच लाख, और आपको सीआई निकालना है तीस हजार पाँच सौ तिरपन का गुणा कर देंगे, वैल्यू आएगी सीआई की रुपए में कुछ ना कुछ। फिर एसआई में आठ हजार रुपए ही मूलधन लेकर इन तीनों के लिए आप निकाल लेंगे एसआई, फिर दोनों का अंतर ले लेंगे। वो करने से अच्छा है कि आप पहले अंतर ले लीजिए फिर रुपए में निकाल लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। तो रुपए में अगर आप बाद में निकालना चाह रहे हैं और पहले इकाइयां निकालना चाह रहे हैं तो ऐसा ही आठ हजार काम में ना लेकर पाँच लाख ही हम इकाई के तौर पर काम में लेंगे, ताकि एसआई की इकाई और सीआई की इकाई का अंतर हम देख पाएंगे। तो पाँच लाख है आपके पास, ठीक है, एक प्रतिशत की दर मतलब एक बटा सौ हो गया, या टी लिखते एक फिर आर लिखते एक फिर प्रतिशत अड़ता नीचे सौ लगता तो भी यही चीज आती। तो ये कितना इकाई आ गया, पांच हजार इकाई। ये सारे काम बिना लिखे भी हम कर सकते हैं। फिर वापस वही है पांच लाख, ब्याज की दर क्या है दो प्रतिशत, जिसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है वन अपॉन फिफ्टी, तो आप वन अपॉन फिफ्टी ही करोगे, और नहीं तो पी टी आर बटा सौ करोगे तो पी ये टी कितना एक, आर कितना दो, और सौ नीचे लगाओगे दो बटा सौ एक बटा पचास ही होगा। तो ये देखूँ तो ये कैंसिल और ये कैंसिल, तो ये आ गया कितना वन और कितने जीरो चार जीरो। फिर कितना है तीन प्रतिशत, ये तो यूनिट वही रहेगी आपकी, तीन प्रतिशत मतलब कितना तीन बटा सौ, ये डबल से ये डबल कर लिया, ये आ गया पंद्रह और जीरो कितने आ गए तीन। ये काम बिना लिखे हम वर्बली कर सकते थे। तो ये इकाई आ गई मेरे पास एस आई की, ऐड कर लो इनको, पंद्रह हजार और पाँच हजार बीस हजार और दस हजार तीस हजार। तो ये तीस हजार जो है ये इकाई है किसकी, एस आई की। और सी आई की इकाई कितनी है आपके पास तीस हजार पाँच सौ तिरपन, और एस आई की कितनी है तीस हजार, तो दोनों का अंतर कितना हुआ पाँच सौ तिरपन का। तो मैं देख रहा हूँ प्रिंसिपल की इकाई है पाँच लाख, रुपए में है आठ हजार, तो पाँच लाख इकाई का मान आठ हजार है, तो मैं कह सकता हूँ पाँच लाख इकाई का मान आठ हजार है, तो एक इकाई का मान क्या होगा आठ हजार बटा पाँच लाख। ठीक है, क्या मुझे एक इकाई निकालनी है? नहीं, मुझे निकालनी है एसआई और सीआई का अंतर। तो एसआई जो है वो कितनी है तीस हजार है इकाई, सीआई कितनी है तीस हजार पाँच सौ तिरपन है, तो अंतर कितना है पाँच सौ तिरपन का। कैंसिल होने के लिए तीन जीरो ये हम कर सकते हैं यहाँ से तीन जीरो, ठीक है, और कैंसिल होने के लिए कुछ तो देखें चार से गया या फिर इसको कर लेते हैं दो, और ये गया कितना दो सौ पचास, ये और गया कितना एक सौ पच्चीस, पाँच सौ तिरपन बटा एक सौ पच्चीस कर लेंगे, जो भी आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। एट पॉइंट समथिंग कुछ आएगा तो वही आपका क्या होगा आंसर होगा, एट पॉइंट फोर एट फोर या एट फोर एट जो भी आएगा इस तरह से वो आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की, इस वीडियो के लास्ट की, इस चैप्टर का लास्ट नहीं है, फोर्टी थ्री नंबर की। फोर्टी थ्री नंबर आपको क्या कह रहा है, अगेन प्रिंसिपल पूछा है आपको, टाइम आपको पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है तीन वर्ष ही दे रखा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो आपको अलग अलग दे रखी है, लेकिन इस बार क्वेश्चन आसान है क्योंकि सीआई आपको दे रखा है। ठीक है, तो आसान है, एक ही काम करना है, एसआई और सीआई वाला दोनों काम नहीं है यहाँ पर। तो पाँच प्रतिशत है, आपको पता है इसका मतलब एक बटा बीस है, चार प्रतिशत है, आपको पता है इसका मतलब एक बटा पच्चीस है, और ये कितना है तीन प्रतिशत है, तो इसका मतलब भी आपको पता है तीन बटा सौ है।
कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको क्या करना है, सीआई दे रखा है, प्रिंसिपल पूछा है, ठीक है, तो हम ले लेते हैं सीधा सीधा जो हमारा काम होता है। ये लिखने की जरूरत नहीं थी क्योंकि हमको पता है, तो लिखने की वहां जरूरत नहीं है क्योंकि वहां आपको एग्जाम में किसी को एक्सप्लेन नहीं करना, लेकिन यहाँ समझाना इसलिए लिखा गया है। 20 पर 1 तो कितना 21, 25 पर 1 तो कितना 26, 100 पर 3 तो कितना 103। कोई दिक्कत नहीं। अब इनका गुणा कर लो यहाँ पर, ये गुणा आपको दे देगा प्रिंसिपल और ये गुणा दे देगा आपको अमाउंट, ठीक है। तो ये कितना होगा, सिंपल है, 25 का 2 से 50, 25 का 2 से 50 और ये 3 जीरो और, ठीक है। फिर इनका गुणा करेंगे तो पहले 21 और 26 का गुणा होगा, तो 21 और 26 का कर लेते हैं गुणा, कितना आ गया 6, 6 का 2 से कितना हो गया 12, फिर ये 2 हो गया तो 12 और 2 14 और 1 2 और 2 4 और 1 कितना 5। अब 546 और 103 का आप गुणा करेंगे, ठीक है। तो इनका गुणा करेंगे तो इनका गुणा कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, 6 का 3 से करेंगे कितना 18, ठीक है, 4 का 3 से किया 12, 6 का 0 से किया तो 0 ही हुआ, ठीक है, 12 और 1 बार कितना है तो ये 13। चलिए फिर 5 का 3 से किया 15, 6 का 1 से किया 6, 15 और 6 21, 21 फिर वापस 0 और ये 1 है तो 22, इसे हटा देते हैं, ये 0 हो गया, 4 का 1 से 4, 4 और 2 ये कितना 6, 5 का 1 से कितना 5, तो ये आ गया आपके, हम कह सकते हैं कितना 5 6 2 3 8, ठीक है। तो ये मल्टीप्लिकेशन हो गया आपका। कैसे किया, ये मल्टीप्लिकेशन की ट्रिक होती है, जब हम इसके वीडियो बनाएंगे मल्टीप्लिकेशन के लिए सिंप्लीफिकेशन का, उसमें हम समझेंगे किस तरीके से डायरेक्ट हम कर सकते हैं एक ही लाइन में। चलिए प्रिंसिपल आ गया, अमाउंट आ गया, तो जो सीआई होगा वो क्या होगा, इन दोनों का अंतर होगा। तो ये कितना दिख रहा है आपको 50,000, ये कितना दिख रहा है 56,238। तो अंतर कितना है, इनका अंतर मैं कह सकता हूं, अंतर दिख रहा है 50,000 56,238, तो अंतर है 6,238 का। तो ये है हमारा सीआई, रुपए में नहीं है इकाई में, रुपए में तो वो लिखा हुआ 12,476, तो 6,238 इकाई का मान 12,476 है, तो एक इकाई का मान कितना होगा, तो एक इकाई का मान हम देख सकते हैं कितना होगा, तो 12,476 बटा 6,238, ये एक इकाई का मान रुपए में आया है। क्या हमें एक इकाई का मान चाहिए? नहीं, हमें तो निकालना है प्रिंसिपल, जिसकी इकाई दिख रही है 50,000, तो 50,000 इकाई का मान निकालना है तो 50,000 से कर दिया गुणा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा।
तो कुछ कटने के लिए है तो काट लेते हैं। तो अगर देखें तो ये इसका जस्ट डबल ही दिख रहा है, छह हज़ार का डबल बारह हज़ार, दो सौ का डबल चार सौ और अड़तीस का डबल कितना है छिहत्तर सेवेंटी सिक्स। तो ये सीधा दो बार ही कट गया। तो पचास हजार का दो से गुणा कर लिया तो डायरेक्ट हमारा आंसर ही आ गया कितना, एक लाख रुपए। ये प्रिंसिपल जो हमें पूछा था वो आ चुका है कितना, वन लाख, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड का डबल करेंगे तो एक लाख हो जाएगा और ये बारह हजार चार सौ छिहत्तर छह हजार दो सौ अड़तीस का डबल ही है। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43। बात करेंगे बचे हुए जो दो क्वेश्चन है 44 और 45 Compound Interest के, उनकी नेक्स्ट और लास्ट वीडियो में, लास्ट वीडियो इस चैप्टर का लास्ट वीडियो जो है उसकी। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.